हलो फ्रेंग्स वेलकॉम टू बोलती मूवी आई एम जै दोस्तों मैंने कफस नाम की एक वेब सेरीज देखी सोनी लिव पर स्टेरिंग शर्मन जोशी और मोना सिंग और इस वेब सेरीज के टोटल आठ एपिसोड है हरक एपिसोड 40 मिनिट के आसपास का है इस वेब सेरीज का concept debatable है मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसमें जिस तरीके से स्टोरी लिक़्ी गई है वह बहुत हाड तरीके से लिखी गई है कैसी है मैं आपको बताता हूं होता क्या है कि वेब सीरीज में एक सूपर स्टार होता है उसकी एक मुवी आ रही होती है सूपर डेड अब उसी मुवी में एक चाइल आर्टिस्ट होता है जिसके माबाप शर्मन और मोना होते हैं अब जो स चरमन और मोना को पता दलता है कि मेरे बेटे को मुलेश्ट किया है तो वह कुछ कर नहीं पाते हैं इब माबाप को अपने ऑफिस में बुलाता है और करोड की ब्राइब देता है और उसके माबाप ले भी लेते हैं फिर बंगला स्वरी एक यूज लग्जरियस फ्लेट लेते हैं बड़ी गाड़ी लेते हैं बचों को वह अच्छे स्कूल में उसका दाखिला करवाते हैं लेकिन वह जो चाइल आटेस होता है सनी वह इतना यह वेब सीरीज शुरू कर रहे हो तो आप उस माबाप को बहुत ही हेट करोगे लेकिन जब तक क्लाइमेक्स नहीं आता है तब तक आप नेगेटिव साइड ही पर ही रहोगे लेकिन जैसे क्लाइमेक्स आएगा आपका वीचार पर क्वेस्चर मांक आएगा कि मैं जो सोच रहा था वो सही था या गलत ओवर ओल इस वेरी गूड एन यूनिक स्टोरी एसी स्टोरी ज्यादा तर देखने को नहीं मिलते हैं शायद यह थियेटर में रिलीज होती तो शायद क्लाइमेक्स में रिविल कर दिया होता है कि उन्होंने ब्राइब क्यू ली है नेगेटिव है गलत है ब्राइब नहीं लेनी चाहिए लेकिन उस वक्त जो सिचुएशन थी उस हिसाब से उन्होंने ब्राइब क्यू ली वह आपको लास्ट एपिसोड में पता चलेगा तो अगर आप वेब सेरीस देख रहों तो पूरी की पूरी देखना आपकी वीचार